29 अक्टूबर साल 2007 में रिलीज़ हुई फिल्म Awarapan उन फिल्मों में से है जिसे उस दौर में तो इतना ज़्यादा प्यार नहीं मिला, लेकिन अब ये फिल्म cultclassicmovies में शामिल हो चुकी है। इमरान की इस फिल्म में ऐसा क्या खास था जिसकी वजह से अब ऑडियंस इतनी बार इसे देख चुकी है और प्यार दे रही है, आइए जानते हैं आज के इस वीडियो में। हे गाइस, मैं हूं दामिनी सिंह और आप देख रहे हैं buzzzooka reviews. Emraan Hashmi और shriya saran की स्टारर फिल्म Awarapan को जहां मोहित सूरी ने डायरेक्ट किया था, तो वहीं इस फिल्म को महेश भट्ट ने प्रोड्यूस किया था। तो अगर बात करें इस फिल्म के स्टार कास्ट की, तो इस फिल्म में emraan hashmi और shriya saran के अलावा मृणालिनी भी मेन लीड में नजर आई थी और इन तीनों के कैरेक्टर को काफ़ी भरपूर प्यार भी मिला। वेल, अगर बात करें emraan hashmi के कैरेक्टर की, तो emraan hashmi ने इस फिल्म में Shivam पंडित का कैरेक्टर प्ले किया, तो वहीं shriya saran इस फिल्म में आलिया का कैरेक्टर प्ले करती नजर आई। तो मृणालिनी की बात करें तो मृणालिनी इस फिल्म में रीमा का कैरेक्टर प्ले की थी। वेल, emraan hashmi का एक लुक इस फिल्म का काफ़ी ज़्यादा वायरल भी हुआ था, जो था emraan hashmi के हेयर्स। जिस तरह से emraan hashmi ने अपना हेयर स्टाइल इस फिल्म में रखा था वो आज भी लोगों को काफ़ी पसंद आता है। लेकिन आपको जानकर काफ़ी ज़्यादा हैरानी होगी कि इमरान ने जो अपने बाल रखे थे वो कोई विग नहीं था, बल्कि उनके रियल हेयर स्टाइल थे। जी हाँ, इस फिल्म के लिए emraan hashmi ने काफ़ी मेहनत भी की थी इस फिल्म को ब्लॉकबस्टर बनाने के लिए। लेकिन आपको ये जानकर काफ़ी हैरान होगी कि जब ये फिल्म रिलीज़ हुई थी तो इस फिल्म को इंडिया में इतना ज़्यादा प्यार नहीं मिला था, लेकिन पाकिस्तान में ये फिल्म ब्लॉकबस्टर रही और emraan hashmi के लुक से लेके उनकी एक्टिंग से लेके फिल्म की स्टोरी तक ऑडियंस को काफ़ी पसंद आई। अगर बात करें फिल्म Awarapan के स्टोरी लाइन की, तो इस फिल्म में लव स्टोरी दिखाई गई है। एक तरफ जहां एक लव स्टोरी पूरी होने से पहले ख़त्म हो जाती है, तो वहीं दूसरी तरफ एक ऐसी लव स्टोरी जिनका आपस में ही नहीं बनता और आपस में ही शक होता है। इस फिल्म को अगर आपने देखा होगा तो इस मूवी में एक कैरेक्टर मुन्ना का भी काफ़ी फेमस हुआ था, जिसे प्ले किया था पूरब ने। इस फिल्म में काफ़ी सनकी कैरेक्टर था मुन्ना का और पूरब ने इसे काफ़ी अच्छा ऑडिशन देकर इसे काफ़ी बेस्ट बनाया था, जिसकी वजह से इस फिल्म में पूरब को कास्ट किया गया था। वेल, मुन्ना का कैरेक्टर भी लोगों को काफ़ी पसंद आया था, जितना उनका कैरेक्टर ये सनकी था। वेल, पूरब ने तो मुन्ना के कैरेक्टर को काफ़ी अच्छे से प्ले किया था, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये कैरेक्टर पूरब से पहले कुणाल खेमू के झोली में जाने वाला था? जी हाँ, आपने सही सुना। कुणाल खेमू को सबसे पहले ये कैरेक्टर ऑफर किया गया था, क्योंकि ये कैरेक्टर काफ़ी निगेटिव था और साइको था, इस वजह से इस कैरेक्टर में फिट नहीं आ रहे थे कुणाल खेमू। लेकिन जब पूरब की एक्टिंग लोगों ने देखी ऑडिशन में तो ये काफ़ी ज़्यादा पसंद की गई।
अगर ऑल ओवर बात करें इस फिल्म के बारे में तो emraan hashmi की ये फिल्म आज cultclassicmovies में शामिल है, जिसे लोग बार बार देखना काफ़ी पसंद करते हैं। लेकिन जब ये रिलीज़ हुई थी तो इंडिया में लोगों को ये पसंद नहीं आ रही थी और यूं कहें तो लोग उसे देखने भी थिएटर में नहीं जा रहे थे, जिसके पीछे दो बड़ी वजह थी। पहली तो ये कि उस दौर में emraan hashmi की जो इमेज थी वो सीरियल किसर वाली इमेज बन गई थी, जिसकी वजह से लोग फैमिली के साथ इमरान की फिल्में देखना बिल्कुल पसंद नहीं करते थे। और दूसरी बड़ी वजह ये थी कि जब ये फिल्म रिलीज़ हुई थी उसी दौर में दो और ब्लॉकबस्टर फिल्में रिलीज़ हुई थी। इमरान के फिल्म Awarapan के रिलीज़ के दौरान जिन दो फिल्मों से उनका क्लैश हुआ था उसमें पहले नंबर पे थी धर्मेंद्र, बॉबी देओल और सनी देओल की स्टारर फिल्म अपने, तो दूसरे नंबर पे थी हिमेश की स्टारर फिल्म आपका सुरूर। क्योंकि अपने फिल्म में बॉबी देओल, धर्मेंद्र और सनी देओल पहली बार ये तीनों एक साथ स्क्रीन शेयर कर रहे थे, इसलिए इमरान की फिल्म से ज़्यादा लोगों के बीच इस फिल्म को लेकर बज़ था। इस वजह से भी कहीं ना कहीं इमरान के फिल्म को काफ़ी बुरा सामना करना पड़ा था बॉक्स ऑफिस पर जब ये फिल्म रिलीज़ हुई थी, और कहीं ना कहीं ये भी बड़ी वजह थी फिल्म के Flop होने की। इमरान की इस फिल्म से जुड़े कुछ ऐसे भी फैक्ट्स हैं जिसे शायद ही आप जानते होंगे। फैक्ट नंबर 1 की बात करें तो भाई इमरान की ये फिल्म रियल नहीं है बल्कि ये रीमेक है। जी हाँ, Korean film bitter sweet life का रीमेक है इमरान का ये फिल्म Awarapan. इतना ही नहीं, जब इस फिल्म को बनाया गया था तो इस फिल्म का टाइटल रखा गया था वो लम्हे, लेकिन रिलीज से ठीक पहले ही इस फिल्म का नाम बदलकर Awarapan रख दिया गया। इतना ही नहीं, इमरान की ये एक ऐसी फिल्म थी जिसके थ्रू इमरान का इमेज सुधारने की कोशिश की गई। इस फिल्म में ना ही कोई kissing scene दिखाया गया, ना ही कुछ रोमांटिक ट्रैक इतना ज़्यादा दिखाया गया, क्योंकि इमरान उस दौर में सीरियल किसर के नाम से काफ़ी ज़्यादा वायरल थे और लोग उनकी फिल्में थिएटर में फैमिली के साथ देखना पसंद नहीं करते थे। इसलिए कहीं ना कहीं इस फिल्म के थ्रू इमरान की इमेज को सुधारने की कोशिश की गई थी। बात करें अगर इस फिल्म के Flop होने की तो ये फिल्म उस दौर में भले Flop हो गई जब ये रिलीज़ हुई थी, लेकिन जैसे ये फिल्म टीवी पर आई तो लोगों ने इसे देखना शुरू किया और जब देखना शुरू किया तो टीवी और डीवीडी के थ्रू लोगों ने इसे बहुत देखा और इसे भरपूर प्यार दिया, क्योंकि फिल्म की स्टोरी, इमरान की एक्टिंग, इमरान का हेयर स्टाइल लोगों को काफ़ी पसंद आया। ज़माना तो ऐसा भी हो गया था जब लोग इमरान हाशमी के हेयर स्टाइल को कॉपी करते हुए नजर आए थे, क्योंकि उन्हें वो लुक काफ़ी पसंद आ रहा था। इसके अलावा अगर बात करें फिल्म के गाने की तो फिल्म में एक से बढ़कर एक गाने थे। अगर जब बात होती है emraan hashmi के गानों की ना, तो लोगों के बीच एक अलग ही क्रेज़ होता है इमरान के गाने को सुनने के लिए। वैसे तो इस फिल्म में कई गाने थे, लेकिन जो लोगों के आज भी फेवरेट हैं और उन्हें वो आज भी सुनना बहुत पसंद करते हैं, उन गानों में से है पहला गाना तेरा मेरा रिश्ता, तो दूसरा है तो फिर आओ, और तीसरा माहिया।
तो वहीं मौला मौला भी सॉन्ग लोगों को काफ़ी पसंद आता है। वेल, इमरान की ये फिल्म भले ही तब हिट नहीं हो पाई जब ये फिल्म रिलीज़ हुई थी, लेकिन बाद में जैसे जैसे लोगों ने इसे देखा ये फिल्म cultclassicmovies में शामिल हो गई और आज हर कोई Awarapan की तारीफ करते हुए नजर आता है। वेल, अगर आपने भी ये फिल्म देखी है तो हमें कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट करके ज़रूर बताएं कि कैसी लगी थी ये फिल्म आपको और साथ ही साथ कौन सा गाना आपका फेवरेट है। ऐसे ही लेटेस्ट अपडेट्स के लिए, movie reviews के लिए, अननोन फैक्ट्स के लिए देखते रहें buzzzooka review channel को लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।